बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले आप लोगों को welcome है TheExcellenceacademy platform पर। स्टूडेंट्स, आज हमने डिस्कस करना है फर्स्ट ईयर बायोलॉजी का चैप्टर फाइव, लेक्चर सेवन है हमारा, और आज का हमारा टॉपिक है classification of viruses. इस टॉपिक के रेलिवेंट जितने भी शॉर्ट क्वेश्चन या एमसीक्यूज होंगे वो भी हम साथ साथ डिस्कस करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, जब हम classification of viruses की बात करते हैं तो हम वायरसेस को क्लासीफाई करते हैं on the basis of host, bacteriophages and morphology. सबसे पहले जो क्लासिफिकेशन है हमारे पास वो classification of viruses on the basis of host, host की बना पे करते हैं। तो होस्ट स्टूडेंट्स हमारे पास एनिमल भी हो सकते हैं और प्लांट्स भी हो सकते हैं। एनिमल होस्ट जब होता है तो एनिमल वायरसेस यानी कि ऐसे वायरसेस जो एनिमल के ऊपर अटैक करते हैं और उन्हें डिजीज़ काज करते हैं। एनिमल वायरसेस एनिमल्स के ऊपर अटैक करके उनसे फूड लेते हैं, प्रोटेक्शन लेते हैं और बदले में उन्हें डिजीज़ कॉज कर देते हैं। तो ये एनिमल वायरसेस हैं। डिजीज़ जो कॉज ये करते हैं एनिमल वायरसेस, उसमें एड्स, इन्फ्लुएंजा, पोलियो, हेपेटाइटिस वगैरह आती हैं। तो ये एमसीक्यूज़ के लिहाज से आपने ये पॉइंट्स याद रखने हैं। जीनोम की अगर बात करें या न्यूक्लिक एसिड की बात करें तो एनिमल वायरसेस जो हैं इनके पास डीएनए भी हो सकता है और आरएनए भी, कुछ भी डीएनए या आरएनए में से हो सकता है। प्लांट वायरसेस जो है, प्लांट वायरसेस ऐसे वायरसेस जो प्लांट्स के ऊपर अटैक करते हैं और उन्हें डिजीज़ कॉज करते हैं, उनसे प्रोटेक्शन लेते हैं, फूड लेते हैं, बदले में उन्हें नुकसान भी करते हैं। जीनोम ऑफ प्लांट वायरसेस की बात करें तो ये भी स्टूडेंट्स या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा। डिजीज़ जो प्लांट्स के अंदर वायरसेस कॉज करते हैं उसमें सबसे जो फेमस डिजीज़ है वो टीएमवी है, टबाको मोज़ेक वायरस। ये डिजीज़ करते हैं ये जो वायरसेस हैं प्लांट्स के अंदर। ये एमसीक्यूज के लिहाज से इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। नेक्स्ट जो है हमारे पास classification of viruses on the basis of bacteriophages. Bacteriophages के लिहाज से हमारे पास वायरसेस की सेकंड क्लासिफिकेशन है। डियर स्टूडेंट्स, Bacteriophages का मीन होता है बैक्टीरिया ईटर वायरसेस। ये एमसीक्यूज हो सकता है। Bacteriophages का मीन क्या है? Bacteria eater viruses. ये वायरसेस जो होते हैं ये बैक्टीरिया के ऊपर अटैक करते हैं, बैक्टीरिया के पैरासाइट होते हैं। जीनोम ऑफ Bacteriophages viruses की बात करें तो ये डियर स्टूडेंट्स जो इनका न्यूक्लिक एसिड होता है, जो जीनोम होता है इनके पास, या कोर हमने पढ़ा था, तो ये सिर्फ और सिर्फ डीएनए होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, आप याद रखना। DNA. Classification of viruses on the basis of morphology. Morphology के लिहाज से देखा जाए अगर तो जो क्लासिफिकेशन है वायरसेस की, ये थर्ड क्लासिफिकेशन है। उसमें सबसे पहले हमारे पास रोड शेप वायरसेस आते हैं morphology के, यानी कि ज़ाहरी शक्ल सूरत के लिहाज से। Rod shape viruses students name ही ज़ाहिर कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये रोड लाइक होंगे। रोड शेप वायरसेस को डियर स्टूडेंट्स हम हेलिकल वायरसेस भी कहते हैं और ये प्लांट्स के अंदर इनमें ज़्यादा डिजीज देखी गई हैं, जैसे कि टीएमवी कॉज करते हैं।
Tobacco mosaic virus disease जो है, ये इस तरह से कुछ इनका स्ट्रक्चर होता है, ये रोड लाइक होते हैं और ये हेलिकल्स बने होते हैं, तो इस वजह से इन्हें हेलिकल वायरसेस भी कहा जाता है। स्टूडेंट्स, जब ये नेक्स्ट हम क्लासिफिकेशन देखते हैं तो इसमें हमारे पास स्फेरिकल वायरसेस यानी कि morphology के लिहाज से सेकंड टाइप जो है वो स्फेरिकल वायरसेस हैं। स्फेरिकल वायरसेस नाम से ही जाहिर है कि ये राउंड शेप होंगे, स्फेरिकल होंगे, सर्कुलर शेप होगी इनकी। इन वायरसेस को पॉलीहेड्रल वायरसेस भी कहते हैं। इनकी बहुत सारी फेजेस होती हैं, राउंड अबाउट ट्वेंटी फेजेस होती हैं। इस तरह से ये तो ये पॉलीहेड्रल शक्ल बना लेते हैं, यानी कि बहुत सारी इनके फेजेस होते हैं, हेड्रल्स बन जाते हैं। तो इसकी एग्जांपल है हमारे पास पोलियो वायरसेस और स्ट्रक्चर कुछ यूं राउंड सा होता है इनका। टेडपोल वायरसेस जो हैं, ये टेडपोल वायरसेस ये कंसिस्ट होते हैं हेड और टेल के ऊपर। बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बन सकता है कि टेडपोल वायरसेस स्ट्रक्चर के लिहाज से हेड और टेल पे मुश्तमिल होंगे। और ये इनकी जो शेप है ये टेडपोल लाइक होती है, जिस तरह से टेडपोल की शक्ल होती है वैसे होते हैं। इसकी एग्जांपल है Bacteriophages viruses. टेडपोल वायरसेस की जो एग्जांपल है वो Bacteriophages viruses है। ये भी एमसीक्यूज बन सकता है, ये आपने ध्यान से याद रखना है। तो इसकी शक्ल कुछ यूँ होती है, ये जो आपको नीचे दिखाई गई है। होप सो स्टूडेंट्स आपको लेक्चर समझ आया होगा। काइंडली आप चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। एंड ये जो मैंने आपको बताया ये classification of viruses, ये एक पूरा क्वेश्चन फाइव मार्क्स का भी बन सकता है, तो ध्यान से याद रखिएगा। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़। Stay connected.